20 सक्टूबर को अमेरिका के दो बंधक रिहा किये और 21 सक्टूबर को हजारू टन की राहत समग रहे गाजा के अंदर चली गए क्या बंधकों की रहाई और राहत समग रहे गाजा के अंदर भेजे चाने को लेकर कोई सीक्रेट टील होई है ये बहुत बड़ा सवाल है आखिर हमास के खुँखार आतंकवादी इसरेल से भी बड़ा दुश्मन अमेरिका को मानते हैं फिर आखिर ये अतंकवादी इतनी जल्दी कैसे अमेरिका के दो बंधकों को रहा करने पर राजी हो गए ये वो सवाल है जिसके जवाब से बड़ा कूटनेते गेम डीकोट होने वाला है पिछले 15 दिनों से इसरेल पूरे घाजा पर ताबर तोड बंबारी कर रहा है ये जानते हुए भी कि घाजा के अंदर इसरेल के 200 से ज़ादा नात्रिक कैदी है और उनकी जान को खत्रा हो सकता है कैदियों में बहुत सारे चोटे बच्चे भी है ये जानकारी भी इसरेल को है लेकिन इसके बाण भी इसरेल की ये नीती रही है कि वो कभी भी आतंकवादियों के सामने चुपता नहीं है और बंधक बनाने के बाद दुश्मन के दुआरा खेले जाने बाले माईंद के तबाव में नहीं आता है और बिल्कुल ठीक ऐसा ही इस बार भी हुआ, इस्रेल के प्रधान मंत्री बेनमीन नेतन याहु ने 7 अक्टूबर को ही यानी हमास के अटैक के दिन ही ये एलान कर दिया था, कि इस्रेल अब युद्ध में है, उन्होंने कहा था कि वी आर इन वार्ड, तब से आज तक कभी भ के सक्त रवये के बावजूद हमास के आतंकवादियों के साथ सीक्रेट डील के तहट अपने बंदकों को रिहा करवाने पर काम शुरू कर दिया है। हमास की तरफ से की जा सकती है क्योंकि इस्राइल और दूसरे देशों का रुक बहुत कड़ा है हमास के खिला। है कि आतंकवादी सुरंगों के अंदर भूग से बिल बिला रहे हैं और इसलिए सीक्रेट डील के जरीए एक तरफ गाजा के अंदर राहत समगरी को आने देना चाहते हैं और दूसरी तरफ अमेरिका के दो बंधकों को रिहा भी कर दिया गया है। ऐसा लगता है कि इस सीक्रेट डील में एक एहम किरदार कतर के अमीर भी हैं। याद कीजे अमेरिका के विदेश मंत्री अंटरी बिलिंकन ने कतर का दौरा किया था और कतर के अमीर से मुलाकात की थी। इस दौरान क्या बात हुई इसकी फुल डीटेल नहीं आई थी। लेकिन अब धीरे धीरे ये सारी बरतें खुलने शुरू हो गई है। दरसल अमेरिका के दो बंधकों की रिहाई के बाद कतर के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता की तरफ से ये बयान आया है की। ओन धंकों की पीछ थोकेगा कि राहत समगरी से भरे हुए टुक घाजा के अंदर पहुँच गए है। और जाहर से बात है कि घाजा के अंदर जब ये टुक जाएंगे तो इन पर कपझा आतंकियों का ही होगा। क्योंकि गाजा पर जमीनी कब्जा आज भी हमास के आतंकियों का ही है और ये कोई नई बात भी नहीं है। पिछली एक हफ़ते से लगातार इस्रैल पर ये दबाव बनाया जा रहा था कि वो रफा क्रॉसिंग को खोल दे और राहत समंग्रियों को घाजा के अंदर जाने थे। लेकिन इस्रैल इसके लिए तैयार नहीं था और उसने दो बार रफा क्रॉसिंग पर एयर स्ट्राइक भी की थी। यहीं नहीं एजिप्ट के राश्रपति अल सीसी भी बयान दे चुके थे कि अगर घाजा के अंदर राहत समंग्रियों नहीं जा पा रही है तो इसकी एक और वज़ा इस्रैल की जित है। इस्रैल के अंदर उन परिवारों में पहले से काफी गुच्सा था जिनके सदस्यों को घाजा के अंदर हमास ने किट्नैप किया हुआ है। पूरी उमीद है कि जब अमेरिका के विदेश मंतरी टोनी ब्लिंकन ने कतर के अमीर से बात की होगी तब अमेरिका की तरफ से भरोसा दिलाया गया होगा कि अगर हमास बंधकों को रिहा करता है तो इस्रैल राफा बॉडर को खोलने के लिए राजी हो जाएगा। पहले नेतन याहू के अंदरूनी राजनीती पर बात करनी ज़रूरी है। इस्रैल के अंदर एक सर्वे हुआ है और इस सर्वे का दावा है कि इस्रैल के 21 प्रतिशत लोग गाजा में हमला करने के विरोध में हैं। लेकिन 65 प्रतिशत लोग हमास पर हमले का समर्थन कर रहे हैं। गाजा में 51 प्रतिशत लोग नहीं चाहते कि हिजबुल्ला के साथ जंग हो और उन 6 प्रतिशत लोग चाहते हैं कि हिजबुल्ला के साथ भी जंग हो जाए लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल नेतनियाहू के लिए ये हुई है कि सर्वे के मुताबिक अगर आज इसरेल में चु लेकिन नेतनियाहू इसलिए मजबूर हैं कि वो कई फ्रंट पर जंग लड़ रहे हैं और अमेरिका का साथ और अमेरिका के हथियार उन्हें किसी भी कीमत पर चाहिए यूधरन नीती के हिसाब से भी अगर आप सोचेंगे तो ये पता चलेगा कि हमास के साथ लड़ाई इसरेल की लंबे वक्त तक गाजा में चल सकती है और गाजा में लड़ाई लड़ने के लिए हमास को भी लंबे वक्त तक रसद चाहिए यानि खाना चाहिए शायद इसलिए जो राहत समगरी रफा से घाजा के अंदर गई है उस पर कबजा करने की पूरी कोशिश आतंकियों के द्वारा की जाने वाली है जब आप इन सारी पॉइंट्स को जोड़ेंगे तो आपको बहुत आसानी से ये बात समझ में आ जाएगी कि तमाम देश अपने बंधकों को छोड़ाने के लिए नेतनियाहू के साथ डिप्लोमेसी कर रहे हैं अगर आज अमेरिका डेमोक्रेट्स की जगा रेपब्लिकन की सेरकार होती और ट्रम्प या कोई रेपब्लिकन राश्रोपती होता तो शायद वो हमास और इरान के खिलाब स्यादा सक्त होता लेकिन नेतनियाहू की किस्मत उनका साथ नहीं दे रही है डेमोक्रेट्स को अमेरिका में रेपब्लिकन के मुकाबले उदार पंथी माना जाता है दीखे कैसे बाइडन ने पहले बेहत शालांकी से हमास से दील के तहट अमेरिका के दो नागरिकों को रिहा करवाया और फिर अमेरिका के अंदर राजनेतिक लाफ लेने के लिए दोनों बंधकों से मुलाकात भी किये और स्वागत भी किया है ये दोनों अमेरिकी बंधक साथ अक्टूबर को इसरैल के किबुट्स में थे यहां पर आतंकियों ने सबसे ज़ादा हिंसा की थी यहीं पर नतालिया अपनी दादी का बोध्दे सेलिब्रेट करने गई थी लेकिन आतंकियों के कबजे में चली गई नेतन्याहू को तो काफी दगड़ा जटका लग गया है क्योंकि 15 दिनों से जो आतंकी सुरंगों के अंदर भूख से बेलबेला रहे थे उनके पास अब राहत सामाकरी पर कबजे का विकल्प मौझूद है लेकिन बंधकों के परिवार में खुशी है खास तौर पर नातालिया के भाई अपने बैहन के रहाई से उच्छा में है ब्रिटन और फ्राम्स के नाकरिक भी हमास की कैद में हैं जाहिर सी बात है कि जिस तरह घाजा में मारे जा रहे आम लोगों का एक दर्द है ठीक उसी तरह से घाजा के अंदर हमास में मौझूद छोटे बच्चों के माता पिता का भी दर्द बहुत बड़ा है और रहाई के इस मौके पर ये दर्द छलका है गुल मिलाकर इसरेल और हमास के इस जंग में एक ग्रेट गेम चल रहा है जिसका खामियाजा नेतन्याहू को भुगतना पड़ रहा है नेतन्याहू जैसा सक्त जान जिसने अपने भाई को जंग में खोया है वो कभी भी इतनी आसानी से रफा क्रॉसिंग खोलने का फैसला नहीं ले सकता था लेकिन शायद अमेरिका का दबाओ उनके स्ट्रेड़जी पर ज्यादा भारी बड़ा है